नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Ranjan and welcome to your everyday guide. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फंडामेंटली बेस्ट फाइव stocks की, जिनको आप हर महीने रेगुलरली बाय कर सकते हैं या फिर जब भी आपको इन stocks में डिप्स देखने को मिलती है तो इन stocks में आप अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसा कि इन stocks के फंडामेंटल्स हमें बता रहे हैं, जैसा कि इन stocks की पास्ट परफॉर्मेंस हमें बता रही है, ये stocks आपको आगे चल के काफ़ी अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। तो इससे पहले कि हम वीडियो में आगे चल के इन stocks की बात करें, मैं यहाँ पर आपको कुछ बातें क्लियर कर देना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ ये है कि जिन stocks की आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ, ये stocks हो सकता है कि अपने ऑल टाइम हाइज पर हों या फिर अपने नए फिफ्टी टू वीक्स हाइज बना रहे हों। हो सकता है कि ये stocks आपको ओवर वैल्यूड लगें, लेकिन क्योंकि हम इन stocks में रेगुलर इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं, हर महीने अपना पैसा इन्वेस्ट करने की बात कर रहे हैं, तो इन चीज़ों से यहाँ पर फर्क नहीं पड़ना चाहिए। लॉन्ग टर्म में ये stocks आपको अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। आप चाहें तो अपने ब्रोकर अकाउंट के थ्रू इन stocks में मंथली एसआईपी क्रिएट कर सकते हैं, अगर आपका ब्रोकर अकाउंट stocks में मंथली एसआईपी क्रिएट करने का ऑप्शन देता है। नहीं तो आप इन stocks में रेगुलरली अपने हिसाब से मैनुअली हर महीने अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। इन stocks में लमसम या फिर एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करना आपके लिए रिस्की हो सकता है, तो बेटर होगा कि अगर आपके पास इकट्ठा काफ़ी सारा पैसा रखा हुआ है जिसको आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो उस पैसे को आप ब्रेक करके रेगुलरली हर महीने या फिर पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद अपनी इन्वेस्टमेंट्स इन stocks में करें। और फाइनली इन stocks में आप लॉन्ग टर्म के लिए अपने इन्वेस्टमेंट्स करिए। आप चाहें तो कितने भी लंबे समय के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स इन stocks में कर सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको चार से पाँच साल के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट्स इनमें करनी चाहिए। और इन्वेस्टमेंट्स करने से पहले ज़रूरी है कि आप अपना खुद का रिसर्च और एनालिसिस ज़रूर करें, क्योंकि ये वीडियो किसी भी स्टॉक का बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। मैं यहाँ पर आपको सिर्फ वो बता रहा हूँ जो इन stocks के फंडामेंटल्स हमें बता रहे हैं। अब क्योंकि हमने इनिशियल लेवल पे ज़रूरी बातें कर ली हैं, तो आइए ज़रा इन पांचों stocks को देख लेते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक हमारे पास आता है itc, और जैसे कि हम जानते हैं कि itc इंडिया की बिगेस्ट टोबैको मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और सिर्फ टोबैको ही नहीं, टोबैको के साथ ये फाइव डिफरेंट सेगमेंट्स में काम करती है। सबसे पहला सेगमेंट हमारे पास आता है FMCG सिगरेट्स, फिर आता है FMCG अदर्स, फिर आता है itc के होटल्स, यानी कि होटल बिजनेस में भी ये है। उसके बाद आता है paper boards, paper and packaging, यानी कि itc पेपर और नोटबुक्स भी बनाती है, जिनको हम आगे चल के अभी थोड़ी देर में देख लेंगे। और फिफ्थ सेगमेंट आता है एग्रीकल्चर बिजनेस। अगर आप इस चीज से फैमिलियर नहीं हैं कि itc क्या बनाता है, आपने कभी भी itc की वेबसाइट को ओपन करके नहीं देखा है, तो मैं आपको यहाँ पर क्विकली दिखा देता हूँ। तो अगर आप itc की वेबसाइट पे जाके itc के ब्रांड पेज पे जाएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ब्रांड्स और बहुत सारे प्रोडक्ट्स देखने को मिल जाएंगे जिनको आप डेली इस्तेमाल करते हैं और शायद आपको पता ही नहीं होगा कि ये सारे प्रोडक्ट्स itc बनाता है। जैसे कि itc का जो आशीर्वाद ब्रांड है, आशीर्वाद के अंदर बहुत सारे प्रोडक्ट्स आते हैं। सनफीस्ट है, बिंगो है, यिप्पी नूडल्स है, बी नेचुरल के जूसेस हैं। उसके अलावा और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और itc की अच्छी बात यह है कि itc FMCG सेक्टर के अंदर बेसिक प्रोडक्ट्स से लेके प्रीमियम प्रोडक्ट्स तक सब कुछ बनाता है। जैसे कि itc का जो फियामा ब्रांड है, जो फियामा के शावर जेल्स, शैम्पू और प्रीमियम साबुन बनाता है। उसके अलावा विवेल है, एनगेज के परफ्यूम्स हैं, itc ये सब कुछ बनाता है। अगर हम पेपर इंडस्ट्री की बात करते हैं तो पेपर के अंदर अगर आपने नाम सुना होगा क्लासमेट एज अ ब्रांड का, तो क्लासमेट के जितने भी नोटबुक्स आती हैं, पेंसिल्स आती हैं, पेन्स आते हैं, कार्डबोर्ड्स आते हैं, ये सब कुछ itc ही बनाता है। मतलब एम के माचिस से लेके होम लाइट के माचिस तक itc यहाँ पर सब कुछ बना रहा है। तो इस स्टॉक में अपनी इन्वेस्टमेंट्स ना करने का कोई भी रीज़न आपको यहाँ पर मिल ही नहीं सकता कि कोई भी इन्वेस्टर अपनी इन्वेस्टमेंट्स itc में क्यों ना करे। अब बात करते हैं इस स्टॉक के फंडामेंटल्स की। तो इस स्टॉक का मार्केट कैप है लगभग साढ़े पाँच लाख करोड़ का और अपने मार्केट कैप के अकॉर्डिंग ये स्टॉक इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे नाइन्थ रैंक पे आता है। इस स्टॉक का जो करंट प्राइस है ये चल रहा है लगभग फोर फोर्टी रुपीज़ का और लास्ट हाई इसने बनाया था फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, लास्ट लो इसने बनाया था फोर हंड्रेड रुपीज़ का। इस स्टॉक से डिविडेंड आपको अच्छे मिल रहे हैं टू पॉइंट नाइन परसेंट के। इस स्टॉक के अगर हम रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करते हैं तो ये है थर्टी नाइन परसेंट का, जो कि बहुत अच्छा है। roe यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करते हैं तो ये भी बहुत अच्छा है 29% का। डेट टू इक्विटी की बात करते हैं तो ये नियरली जीरो है। लास्ट थ्री इयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं 28.9% के। उसके बाद अगर हम बाकी चीज़ों की बातें करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं पीई रेशियो को यहाँ पर देख लेता हूँ तो पीई रेशियो अगर हम इसके मीडियन की बात करते हैं तो ये है 21.8 का और करंट पीई की अगर हम बात करते हैं तो ये चल रहा है 26.8 का। लास्ट इसका जो हाईएस्ट पीई गया था ये गया था 31.9 का। तो अभी भी हम इसको सही बाइंग लेवल पे बोल सकते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी नहीं है, बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड भी नहीं है। ये था इसका फाइव ईयर्स का पीई। अगर हम थ्री ईयर्स के एवरेज पीई की बात करते हैं तो इसका मीडियन गया है 24.4 का और करंट लेवल इसका चल रहा है 26.8 का। उसके बाद अगर हम बाकी चीज़ों की बात करते हैं, क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर अगर हम देख लेते हैं तो सेल्स अगर आप देखेंगे तो सेल्स लगातार यहाँ पर इंक्रीज हुई है और दिसंबर 2023 में इसकी सेल्स ने नए हाइज बनाए हैं। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं नेट प्रॉफिट की तो वो भी आपको यहाँ पर लगातार इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। अगर हम ओवरऑल प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं तो अगेन यहाँ पर जो इसकी सेल्स हैं ये काफ़ी अच्छी गई हैं और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट भी इसका लगातार इंक्रीज होता हुआ आपको यहाँ पर दिख जाएगा। बाकी अगर हम बात करते हैं इसकी कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की तो लास्ट थ्री ईयर्स में ये गई है थर्टीन परसेंट की, लास्ट फाइव ईयर्स में गई है टेन परसेंट की, जो कि अच्छी है। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं तो थ्री ईयर्स में ये गया है सेवन परसेंट का और फाइव ईयर्स में गया है ट्वेल्व परसेंट का, जो कि अगेन अच्छा है। स्टॉक प्राइस के सीएजीआर की बात करते हैं तो लास्ट थ्री ईयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं ट्वेंटी नाइन परसेंट के और लास्ट फाइव ईयर्स में इसके रिटर्न्स गए हैं एट परसेंट के। तो जैसे कि इसमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, आगे चल के यहाँ पर आपको काफी अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करते हैं तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर मैं क्लिक करता हूँ जून 2023 में तो म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग्स अगर हम देखेंगे तो ये थी 9.17% की, जो कि मार्च 2024 में इंक्रीज होके हो गई है 11.56% की। तो यहाँ पर आपको ग्रोथ देखने को मिलती है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं तो पहले थे 29.62% के, जो कि बढ़ के हो गए हैं 32.21% के। फॉरेन इंस्टीट्यूशंस पहले ज़्यादा थे, अब कम हो गए हैं, लेकिन उससे हमें फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का काम होता है खाली प्रॉफिट लेके बाहर निकल जाना। तो हमें यहाँ पर मेन ध्यान देना है इंडियन म्यूचुअल फंड्स और इंडियन डोमेस्टिक अदर इंस्टीट्यूशंस पे। रिटेल इन्वेस्टर्स पिछले साल थे लगभग 14.4 परसेंट के और अब बढ़कर ये हो गए हैं 15.28 परसेंट के। तो itc अपने आप में फंडामेंटली काफ़ी अच्छा स्टॉक है, आपको लॉन्ग टर्म में यहाँ पर अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है asianpaints और जैसे कि हम जानते हैं कि asianpaints इंडिया की लार्जेस्ट पेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। asianpaints की अगर हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं तो वो बेस्ट है, इनका जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वो सबसे बेस्ट है। मतलब मुझे लगता है कि जहां पर पेंट्स की बात आती है तो वहां पर सबसे पहले asianpaints और asianpaints की टेक्नोलॉजी की बात आती है, क्योंकि asianpaints लगातार नए नए एक्सपेरिमेंट्स करती रहती है, नई नई चीजें या पेंट करने की टेक्निक्स मार्केट में लाती रहती है। तो फ्यूचर डिमांड इस कंपनी की बहुत ज़्यादा है, ये स्टॉक अपने आप में काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। तो asianpaints के अगर हम फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो इसका मार्केट कैप है two lakh seventy two thousand crore के आसपास का। इसका करंट प्राइस चल रहा है twenty eight hundred and forty four rupees का। लास्ट हाई इसने बनाया था three thousand five hundred sixty eight का और लास्ट लो इसने बनाया था two thousand seven hundred and sixty six का। मतलब लास्ट हाई या लास्ट लो का मतलब है लास्ट 52 वीक्स हाई या फिर लास्ट 52 वीक्स लो। बाकी चीज़ों की अगर हम बात करते हैं तो डिविडेंड यील्ड इसका है 0.9% का, roce इसका है 34.4% का जो कि बहुत अच्छा है, roe इसका है 27.7% का जो कि अगेन बहुत अच्छा है। roce और roe बहुत अच्छा है यानी कि 20% से ऊपर का है, just to clarify. Promoter holding है 52.6% की और डेट टू इक्विटी है 0.14 का। किसी भी कंपनी की डेट टू इक्विटी अगर 0.5 से नीचे है यानी कि अच्छी है। लास्ट फाइव इयर्स के रिटर्न्स इसके गए हैं 14.4% के और लास्ट थ्री इयर्स के रिटर्न्स बहुत अच्छे नहीं गए हैं, ये हैं 3.38% के। अभी आपको रिटर्न्स को लेके यहाँ पर घबराने की जरूरत नहीं है, अभी हम इनकी बातें करेंगे। आगे चल के अगर हम बाकी चीज़ों की बातें करते हैं, लास्ट थ्री इयर्स के पीई रेशियो की अगर हम बात करते हैं तो पीई रेशियो इसका मीडियन अगर हम देखें तो ये है 81.1 का और करंटली इसका पीई चल रहा है सिर्फ 50 का। लास्ट फाइव ईयर्स के पीई की बात करते हैं तो वो है 76.5 का और जैसे कि हमने देखा इसका पीई चल रहा है 50 पे। डायरेक्टली मैं पहुंच जाता हूँ प्रॉफिट एंड लॉस पे, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसकी सेल्स जो है वो लगातार बहुत अच्छी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। उसके बाद अगर हम यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट भी आपको यहाँ पर लगातार इंक्रीज होता हुआ मिल जाएगा। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की बात करते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में ट्वेंटी परसेंट है जो कि बहुत अच्छी है। टेन परसेंट से ऊपर अच्छा माना जाता है तो यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट है जो कि बहुत अच्छी है। लास्ट फाइव ईयर्स की जो सेल्स ग्रोथ है ये भी काफ़ी अच्छी है फिफ्टीन परसेंट की। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं तो लास्ट थ्री ईयर्स का अगेन बहुत अच्छा है फिफ्टीन परसेंट का और फाइव ईयर्स का भी फिफ्टीन परसेंट का है। सी ए जी आर की अगर हम बात करते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं थ्री परसेंट के, लास्ट फाइव ईयर्स में रिटर्न्स गए हैं फोर्टीन परसेंट के और लास्ट टेन ईयर्स में रिटर्न्स इसके गए हैं नाइनटीन परसेंट के। तो लास्ट वन और थ्री ईयर्स में भले ही इस कंपनी ने बहुत अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को नहीं दिए हैं, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए अपने इन्वेस्टमेंट्स रेगुलरली इस स्टॉक में करते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे रिटर्न्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करते हैं तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अगर मैं चलता हूँ जून टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री पे तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग थी fifty two point six three percent की, जो कि अगेन वो सेम है। अगर हम बात करते हैं म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स की तो ये है three point five five percent की, जो कि अब हो गई है three point seven five percent. Other domestic institutions की बात करते हैं, पहले था six point five one percent का, अभी ये बढ़कर हो गया है seven point nine two percent का। रिटेल होल्डिंग्स पहले भी लगभग उतनी ही थी, अभी भी रिटेल होल्डिंग्स लगभग उतनी ही है। अगर आप ग्राफ पे इसका स्टॉक प्राइस देखना चाहते हैं तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पर चूज किया है वन डे, और वन डे के हिसाब से आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक रेगुलर ग्रोथ देखने को मिल रही है ऊपर की तरफ।
एक लीनियर सी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है। उसके बाद यहाँ पर एक अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है और लास्ट थ्री इयर्स से लगातार ये अपने 52 वीक्स लो और 52 वीक्स हाई के बीच में ऊपर नीचे ऑसिलेट कर रही है। और जैसे कि हमने देखा कि करंटली इसकी जो वैल्यूएशन है ये काफ़ी लो है, तो अगर आप अपने इन्वेस्टमेंट्स यहाँ से करना स्टार्ट कर देते हैं और रेगुलरली अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते रहते हैं तो फ्यूचर में आपको लगातार यहाँ पर अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। एक तरह से आप इसको यहाँ पर एक कंसोलिडेशन फेज मान सकते हैं कि लगातार यहाँ पर इसके प्राइसेज जो है वो कंसोलिडेट कर रहे हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है dmart यानी कि एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड। और एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड को इंडिया का वॉलमार्ट बोला जाता है, यानी कि वॉलमार्ट की तरह ये इंडिया की एक बहुत बड़ी सुपरमार्केट चेन है जहां पर नॉन फूड और फूड प्रोडक्ट्स ये दोनों ही ऑफर करती है। dmart का इंडिया में जो नेटवर्क है ये काफ़ी बड़ा है और लगातार इंक्रीज हो रहा है और अभी टोटल 22 सिटीज़ के अंदर इसके ऑलमोस्ट 350 स्टोर्स हैं। dmart का पॉजिटिव पॉइंट ये है कि dmart के जितने भी स्टोर्स ओपन होते हैं वो इनके अपने खुद के बाय किए गए लैंड पे ही ओपन होते हैं, यानी कि इनकी जो प्रॉपर्टी होती है वो इस प्रॉपर्टी को ओन करते हैं। सेम ऐसे ही जैसे कि अगर आपको पता होगा तो मैकडॉनल्ड्स भी एग्जैक्टली यही करता है। मैकडॉनल्ड्स के जितने भी स्टोर्स होते हैं वो उनकी अपनी खुद की प्रॉपर्टी पे ही ओपन होते हैं। तो ऐसे में होता क्या है कि इन स्टोर्स की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है in the form of rent या फिर लीज, ये बिल्कुल जीरो होती है। यहाँ पर इनका अपना खर्चा इन चीज़ों को लेकर नहीं होता। dmart से ग्रोसरीज और जो रोज़मर्रा के आइटम्स होते हैं उनको बाय करने की जो डिमांड है वो पब्लिक डिमांड बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि यहाँ पर वो सभी चीज़ें बहुत हैवी डिस्काउंट्स में मिलती हैं। और जैसा कि देखने को मिल रहा है फ्यूचर में इसके ग्रोथ के बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं। अगर हम इसके फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो एवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड इसका मार्केट कैप है two lakh ninety six thousand crore से भी ज़्यादा का। करंट स्टॉक प्राइस चल रहा है four thousand five hundred fifty three का। इसका जो लास्ट 52 वीक्स हाई गया था ये था 4890 का और 52 वीक्स लो जो इसका गया है वो है 3352 का। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखते हैं तो ये 20.1% का है जो कि अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखते हैं तो ये 16% का है जो कि अगेन अच्छा है। प्रमोटर होल्डिंग है 74.6% की और डेट टू इक्विटी है 0.04 का। रिटर्न ओवर फाइव ईयर्स की बात करते हैं तो 28.5% के हैं और रिटर्न ओवर थ्री इयर्स गए हैं 17.2% के। लास्ट थ्री इयर्स के पीई की बात करते हैं तो इसका मीडियन है 124.7 का और करंटली ये 121.7 पर है जो कि एक अच्छी वैल्यूएशन है। और अगर हम पिछले फाइव इयर्स के पीई की बात करते हैं तो वो है 120.6 का और जैसे कि हमने देखा इसका जो पीई है वो है 121.7 का जो कि अगेन सही है। बाकी की चीज़ों की अगर हम बात करते हैं तो मैं सीधा आ जाता हूँ प्रॉफिट एंड लॉस पे। तो यहाँ पर आप सेल्स देखेंगे तो सेल्स लगातार इंक्रीज हो रही है और नए हाइज बना रही है। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट भी लगातार यहाँ पर इंक्रीज होता हुआ आपको दिख जाएगा। Compounded sales growth last three years में ट्वेंटी परसेंट से ऊपर की गई है जो कि बहुत अच्छी है। फाइव ईयर्स में गई है ट्वेंटी थ्री परसेंट की जो कि अगेन बहुत अच्छी है। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करते हैं तो थ्री इयर्स का ट्वेंटी टू परसेंट का है, बहुत अच्छा है। फाइव ईयर्स का ट्वेंटी फाइव परसेंट का है जो कि अगेन बहुत अच्छा है। स्टॉक प्राइस के सी ए जी आर की बात करते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में गया है seventeen percent, last five years में गया है ट्वेंटी एट परसेंट। उसके बाद अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे लास्ट ईयर की बात करते हैं तो इसकी म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स थी 6.86 परसेंट की, जो कि इंक्रीज होके हो गई हैं 7.29 परसेंट की। रिटेल होल्डिंग्स पहले थी 9.48 परसेंट की, जो कि थोड़ी सी डिक्रीज होके हो गई है 8.5 परसेंट की। लेकिन मेन चीज़ जो हमें यहाँ पर देखनी चाहिए वो है इसकी म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स जो कि इंक्रीज हुई है और जो अदर डोमेस्टिक होल्डिंग्स हैं वो भी यहाँ पर हमें इंक्रीज देखने को मिल रही हैं। नेक्स्ट स्टॉक हमारे पास आता है hdfc bank और HDFC bank India का लार्जेस्ट प्राइवेट सेक्टर बैंक है। यानी कि अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करते हैं तो मार्केट कैप के अकॉर्डिंग एचडीएफसी इस वक्त टॉप पर है, फॉलोड बाय आईसीआईसीआई बैंक। बाकी मुझे नहीं लगता कि मुझे hdfc bank के बिजनेस के बारे में यहाँ पर बात करनी चाहिए, वो सब लोग जानते हैं। हम सीधे चलते हैं इसके फंडामेंटल्स के पास। hdfc bank limited का जो मार्केट कैप है ये है eleven lakh forty seven thousand crore से भी ज़्यादा का, यानी कि मार्केट कैप के अकॉर्डिंग इस वक्त ये इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे थर्ड रैंक पे आता है। अगर हम इसके करंट प्राइस की बात करते हैं तो ये है फिफ्टीन हंड्रेड एंड टेन रुपीज़ का। इसका जो लास्ट हाई गया था वो था 1758 का, लास्ट लो इसका गया था 1363 का। डिविडेंड यील्ड इसका अच्छा है 1.29 परसेंट का। roce की अगर हम बात करते हैं तो ये है 9.5 परसेंट का, जो कि ठीक है। roe की अगर हम बात करते हैं तो ये है 22.1 परसेंट का। डेट टू इक्विटी 7.39 का है। बैंकिंग सेक्टर में आपको डेट टू इक्विटी ज़्यादा ही देखने को मिलेगा, तो इस चीज़ को हम यहाँ पर इग्नोर कर सकते हैं। लास्ट फाइव ईयर्स के रिटर्न्स की बात करते हैं तो बहुत अच्छे रिटर्न्स नहीं है, 5.77 परसेंट के हैं और लास्ट थ्री ईयर्स के रिटर्न्स सिर्फ 1.62 परसेंट के हैं। लेकिन अभी हम आगे चल के इनके बारे में बात करेंगे। अगर हम इसकी बाकी चीज़ों की बात करते हैं, लास्ट थ्री ईयर्स के पीई की बात करते हैं तो ये है ट्वेंटी पॉइंट फोर का, जो कि करंटली चल रहा है 17.9 पे, और लास्ट फाइव इयर्स का पी इसका है 21.5 का, जो कि अगेन अभी चल रहा है 17.9 पे। उसके बाद मैं यहाँ पर और नीचे आता हूँ और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं इसके सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले रेवेन्यू देखते हैं तो रेवेन्यू आपको यहाँ पर लगातार इंक्रीज करता हुआ दिखेगा। अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करते हैं तो वो भी हमें यहाँ पर लगातार इंक्रीज करता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम ओवरऑल प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं तो यहाँ पर रेवेन्यू इसका इंक्रीज करता हुआ दिख रहा है और नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं तो ये भी हमें यहाँ पर लगातार इंक्रीज करता हुआ ही दिखाई दे रहा है। Compounded sales growth last three years के गए हैं थर्टी परसेंट, फाइव ईयर्स के गए हैं ट्वेंटी टू परसेंट, जो कि अच्छा है। Compounded profit growth three years का है ट्वेंटी सिक्स परसेंट, फाइव ईयर्स का है ट्वेंटी थ्री परसेंट का, जो कि अगेन काफ़ी अच्छा है। स्टॉक प्राइस के सी ए जी आर की बात करते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में खाली टू परसेंट है, लास्ट फाइव ईयर्स में ओनली सिक्स परसेंट है, लेकिन लास्ट टेन ईयर्स में ये है फिफ्टीन परसेंट का। और क्योंकि हमें रिसेंटली एच डी एफ सी में काफ़ी बड़ा फॉल देखने को मिला था, बहुत बड़ा करेक्शन देखने को मिला था, तो यहाँ पर इसके लास्ट वन ईयर के जो रिटर्न्स हैं वो सिर्फ गिरकर हो गए हैं माइनस टेन परसेंट के। लेकिन जब फंडामेंटली अच्छे stocks का प्राइस नीचे की तरफ गिरता है तो यहाँ पर बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है, तो आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। अगर हम बाकी चीज़ों की बात करते हैं, यानी कि शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करते हैं, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं जाता हूँ जुलाई 2023 में तो म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग्स अगर आप देखेंगे तो वो थी 19.13 परसेंट की, जो कि मार्च 2024 में इंक्रीज होके हो गई हैं 23.17 परसेंट की। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस को देखते हैं तो वो था पहले 10.88 परसेंट का, जो कि अभी भी ऑलमोस्ट अराउंड वहीं पर ही है 10.43 परसेंट पे। रिटेल होल्डिंग्स पहले थी परसेंट की, जो कि इंक्रीज होके हो गई हैं 18.57 परसेंट की। फाइनली फिफ्थ स्टॉक हमारे पास आता है Tata consultancy services. Tata group की कंपनी है और आईटी कंसल्टिंग और बिजनेस सॉल्यूशंस प्रोवाइड करती है। इंडियन स्टॉक एक्सचेंज पे ये कंपनी रैंक करती है second in terms of market capitalisation, यानी कि रिलायंस इंडस्ट्रीज के जस्ट बाद इसी कंपनी का नंबर आता है। अगर हम इसके फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो मार्केट कैप इसका है thirteen lakh eighty two thousand crore से भी ज़्यादा का। करंट प्राइस इसका चल रहा है thirty eight hundred and twenty one का। लास्ट 52 वीक्स हाई गया था 4255 का और लास्ट 52 वीक्स लो गया था 3156 का। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड इसका है 64.3 परसेंट का, जो कि बहुत अच्छा है। roe इसका गया है 51.5 परसेंट का, जो कि अगेन बहुत बहुत अच्छा है। प्रमोटर होल्डिंग्स की बात करते हैं तो ये भी बहुत अच्छी है 71.8 परसेंट की। डेट टू इक्विटी इसका बहुत ही कम है 0.09 का, तो ऑलमोस्ट कंपनी के ऊपर कोई भी डेट नहीं है। लास्ट फाइव ईयर्स के रिटर्न्स की बात करते हैं तो ये है 11.3 परसेंट के और लास्ट थ्री ईयर्स के रिटर्न्स की बात करते हैं तो ये है 6.86 परसेंट के। बाकी की चीज़ें अगर हम देखते हैं तो अगर मैं बात करता हूँ लास्ट थ्री ईयर्स के पीई की, तो इसका पीई का मीडियन है 31.3 का और करंटली ये चल रहा है 29.7 पे। और इसका जो फाइव ईयर्स का पीई है इसका मीडियन है 30.1 का, जो कि अगेन ऑलमोस्ट अराउंड ये उसी लेवल पे है 29.7 पे, यानी कि वैल्यूएशन इस स्टॉक की हमें सही देखने को मिल रही है। उसके बाद अगर हम आ जाते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स पे, तो क्वार्टरली सेल्स आपको यहाँ पर लगातार इंक्रीज करते हुए दिखाई देगी, तो यानी कि कंपनी यहाँ पर अच्छी प्रॉफिटेबल है। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करते हैं तो नेट प्रॉफिट भी आपको यहाँ पर लगातार इंक्रीज करता हुआ ही दिखाई देगा, जो कि मार्च 2024 में अभी इसका हाईएस्ट गया है। ओवरऑल प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं तो वो भी आपको सिमिलर फैशन में ही दिखाई देगा। सेल्स इसकी लगातार इंक्रीज करती हुई दिखाई देगी आपको और इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी आपको लगातार यहाँ पर इंक्रीज करता हुआ ही दिखाई देगा। कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ की बात करते हैं तो थ्री इयर्स के फोर्टीन परसेंट है, बहुत अच्छी है। फाइव इयर्स का टेन परसेंट है, ये भी बहुत अच्छा है। Compounded profit growth last three years में ट्वेल्व परसेंट है, जो कि अच्छा है। फाइव ईयर्स में एट परसेंट है, जो कि ठीक है। स्टॉक प्राइस के सीएजीआर की बात करते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स में गए हैं सेवन परसेंट के रिटर्न्स और लास्ट फाइव इयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं इलेवन परसेंट के, लास्ट टेन ईयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं थर्टीन परसेंट के। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की अगर हम बात करते हैं तो होल्डिंग्स में जाके हम देखेंगे तो जून 2023 में इसकी जो टोटल प्रमोटर होल्डिंग थी 72.3 परसेंट की थी, जो कि थोड़ी सी डिक्रीज होकर हो गई है 71.77 परसेंट की। म्यूचुअल फंड होल्डिंग्स जो पहले थी 3.48 परसेंट की, अब वो इंक्रीज होकर हो गई हैं 4.05 परसेंट की। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस पहले थे 6.33 परसेंट पे और अभी भी वो ऑलमोस्ट उसी लेवल पे हैं। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस पहले थे 6.33 परसेंट पे और अभी वो थोड़े से इंक्रीज होके हो गए हैं 6.62 परसेंट पे। रिटेल होल्डिंग्स की बात करते हैं तो पहले थोड़ी ज़्यादा थी 5.38 परसेंट की, लेकिन अभी थोड़ी सी डिक्रीज हो गई है 4.87 परसेंट पे। बट ओवरऑल होल्डिंग्स की अगर हम बात करते हैं म्यूचुअल फंड्स और डोमेस्टिक अदर इंस्टीट्यूशंस की, तो वो अच्छी है। तो दोस्तों ये है वो पांच डिफरेंट stocks जो फंडामेंटली अच्छी कंपनीज के stocks हैं। आप अपने इन्वेस्टमेंट्स इन stocks में रेगुलरली हर महीने और long term के लिए कर सकते हैं। और एक चीज़ अगर आपने यहाँ पर नोटिस की होगी कि ये पांचों डिफरेंट stocks पांच डिफरेंट सेक्टर्स को बिलोंग करते हैं, यानी कि long term में किसी भी मार्केट कंडीशंस में आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स रेगुलरली इन्हीं stocks में कर सकते हैं। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे ज़रूर बताएं और जाते जाते चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.